तो welcome to lecture number six. तो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने center of mass निकाला था रिंग का, अब हम लोग निकालने वाले मतलब सेमी रिंग का, अब हम लोग half disc का निकालने वाले center of mass, ठीक है। ओके, half disc अगर किसी को नहीं पता तो ये होता है half disc, ठीक है, ठीक है, फुल डिस्क का आधा पार्ट, और यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे भी, ठीक है। अब यहाँ पे मास किस पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, एरिया में डिस्ट्रीब्यूटेड है, है ना। तो यूनिफॉर्म मास डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब mass per unit area constant रहेगा। तो इसका मास पर यूनिट एरिया जो है, ठीक है, वो मान लो सिग्मा है, मास पर यूनिट एरिया कितना है, सिग्मा है, ठीक है। ओके, अब इसका center of mass निकालने के लिए मान लेते हैं इसका रेडियस आर है, ठीक है, और यही आपका एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है ना। तो फिर से क्योंकि मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो वाई एक्सिस जो है आपका सिमेट्री एक्सिस है, तो वाई एक्सिस के इस तरफ कोई मास लोगे आइडेंटिकली इस तरफ सेम मास मिलेगा, इस तरफ जो ही मास लोगे इसका मिरर इमेज में सेम मास मिलेगा, ठीक है। तो हर सेंस में इस लाइन के इधर वाली दुनिया और इधर वाली दुनिया आइडेंटिकल है हर सेंस में। तो center of mass किसी लॉजिक से अगर सिमेट्री एक्सिस के इस तरफ हो सकता है तो वही लॉजिक से इस तरफ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, है ना। तो यानी center of mass Y axis पे ही लाई करेगा। तो हम लोग खाली center of mass का वाई कोऑर्डिनेट ही निकालेंगे, अगर आपको निकालना होगा तो आप एक्स कोऑर्डिनेट भी निकाल लेना, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो पिछले लेक्चर में मैंने दिखाया था कि सिमेट्री एक्सिस वाला कॉन्सेप्ट से आप पता कर सकते हो center of mass किस लाइन के अलॉन्ग है। तो यहाँ पे सिमेट्री लाइन जो है ना, ये Y axis center of mass इसी लाइन के अलॉन्ग होगा। तो हम लोग को निकालना है सिर्फ वाई सी एम, हमें पता है center of mass यहीं पे होगा, तो वाई सी एम निकालना है। एक्स सी एम आपको पता है जीरो है, ठीक है। तो वाई सी एम का फॉर्मूला क्या होता है, वाई डी एम का integration divided by D M का इंटीग्रेशन, है ना। तो अब आपको इस डिस्क को तोड़ना होगा छोटे छोटे पार्ट्स में, और ऐसे पार्ट्स में तोड़ना होगा जिसका center of mass आपको पहले से पता है, ठीक है। तो पिछले लेक्चर में हम लोगों के पास सेमी रिंग था, हाफ रिंग था, तो हम लोगों ने इसको पॉइंट मास में तोड़ा था, और पॉइंट मास का center of mass तो पॉइंट मास पे ही होता है, है ना, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इस डिस्क को बहुत सारे रिंग्स में तोड़ सकते हैं, है ना। तो इस डिस्क को आप बहुत सारे रिंग्स में तोड़ सकते हो, समझ में आई बात। इस डिस्क को आप बहुत सारे रिंग्स में तोड़ सकते हो, है ना। ओके, तो मैं एक रिंग ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो कोई भी एक रैंडम रिंग, अब रिंग्स में क्यों तोड़ रहे हैं, सेमी रिंग्स में, क्योंकि सेमी रिंग का center of mass हम लोग ने पिछले लेक्चर में देखा था टू आर बाय पाई पे होता है, ठीक है ना। तो ये रिंग का रेडियस याद रखना आर है। तो मैं इसमें एक रिंग देख रहा हूँ जिसका रेडियस कितना है, एक्स, ठीक है, और इसका थिकनेस कितना है, डी एक्स। तो इस डिस्क का बहुत ही पतला पोर्शन मैं निकाला हूँ जो कि रिंग जैसा दिख रहा है, ये और पतला होगा, आपको दिखाने के लिए थोड़ा थिक ड्रॉ किया हूँ। तो इसका रेडियस कितना है, एक्स है, ठीक है, और थिकनेस कितना है, थिकनेस है डी एक्स। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बस इस रिंग पे ध्यान देंगे, मतलब क्योंकि हमें पता है कि ऐसे बहुत सारे रिंग्स ले लेंगे, रिंग्स मैं बोल रहा हूँ लेकिन सबका मतलब सेमी रिंग है, ऐसे बहुत सारे सेमी रिंग्स ले लेंगे, उनको जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा, है ना। ऐसे अलग अलग रेडियस के सेमी रिंग्स लोगे, क्योंकि ये डिस्क बहुत सारे ऐसे ऐसे सेमी रिंग्स के बना हुआ है, तो ठीक है, ओके। तो इसमें से मैंने कोई भी एक रैंडम सेमी रिंग उठा लिया जिसका रेडियस एक्स है और थिकनेस कितना है, डी एक्स है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, खाली इसके लिए इसको मतलब सेंटर, इसके लिए center of mass इसका अगर मुझे पता है तो पूरे का निकल जाएगा। कैसे, तो मान लेते हैं इस सेमी रिंग का मास है डी एम, है ना, क्योंकि आप इस पूरे चीज़ को ऐसे ऐसे करके बहुत सारे डी एम में तोड़ने वाले हो, तो इसका मास कितना है, डी एम, ठीक है, ओके। तो पहले डी एम की वैल्यू निकाले, तो इसका डी एम का वैल्यू हो जाएगा सिग्मा इंटू इसका एरिया, क्योंकि डी एम क्या हो जाएगा, mass per unit area into area, ठीक है। अब सिग्मा तो कांस्टेंट है, सिग्मा को सिग्मा रहने तो डी है, इसका एरिया कितना हो जाएगा, तो आपको पता होगा two pi x d x. अभी जिनको नहीं पता, आप इस रिंग को सीधा कर दो, सीधा कर दोगे तो इसका लेंथ कितना हो जाएगा, अगर एक कंप्लीट रिंग होता तो टू पाई एक्स हो जाता और थिकनेस कितना है डी एक्स, तो लेंथ इंटू ब्रेथ कर रहे तो यहाँ टू का फैक्टर नहीं रहेगा, ठीक है। इस रिंग को अगर आप सीधा कर दो तो इसका, इसको सीधा करेंगे तो लेंथ कितना आ जाएगा, जो रिंग का लेंथ है, और रिंग का लेंथ कितना है, अगर रिंग कंप्लीट होता तो पाई, टू पाई एक्स होता, तो अभी आधा रिंग है तो इसका लेंथ हो जाएगा पाई एक्स, और थिकनेस कितना है, थिकनेस है डी एक्स, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, रेक्टेंगल जैसा है तो pi x into d x, ठीक है। तो sigma into pi x into d x ये हो गया डी एम, है ना, ओके। अब हमें खाली इस फॉर्मूला में पुट करना है, ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या करना होगा, डी एम जो मास ले रहे हो आप उसका center of mass पता होना चाहिए। ये वाई कोऑर्डिनेट क्या है, डी एम मास का center of mass, ठीक है, या उसका वाई कोऑर्डिनेट है ना। तो ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे ये डी एम, इसका center of mass कहाँ पे है, तो उसके लिए आप इसको ऐसे समझो ना, इसको आप रिप्लेस कर सकते हो इस डी एम मास का को आप इससे, इसका मास अगर डी एम है तो आपको पता है ये डी एम मास को आप पॉइंट मास से अगर रिप्लेस करोगे तो पॉइंट मास कहाँ पे रखना होगा, इसके center of mass पे, और क्योंकि इसका रेडियस एक्स है तो आपको पता है center of mass इसका कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। जस्ट लाइक ये हाफ रिंग का आप देख सकते थे, हाफ रिंग का कहाँ पे होता है, टू आर बाय पाई पे होता है, जहाँ पे आर क्या है, रेडियस है ना। तो इसका रेडियस अगर एक्स है तो इसका center of mass कहाँ पे होगा, टू एक्स बाय पाई पे, ठीक है, टू एक्स बाय पाई है ना। तो ये जो देख रहे हो आप, सेमी रिंग, इसका center of mass का वाई कोऑर्डिनेट कितना है, टू एक्स बाई पाई, ठीक है। ये एक्स एक्सिस देख सकते हो, ये वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस में किस पॉइंट पे two x by pi, above Y axis तो प्लस टू एक्स बाई पाई है ना, तो वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा टू एक्स बाई पाई। आपको अगर एक्स से अजीब लग रहा है कि वाई के बदले एक्स कैसे आ गया वाई के फॉर्मूला में, तो आप इसको एक्स मत लो, कुछ और ले लो, स्मॉल आर ले लो, ठीक है। तो इसको स्मॉल आर ले लोगे क्योंकि इस कैपिटल आर तो ये है, तो इससे छोटा रेडियस है ना, तो आप कुछ डिफरेंट वेरिएबल लेना, आर मत ले लेना, है ना, तो इसलिए मैं स्मॉल आर बोल रहा हूँ। तो स्मॉल आर डी आर, तो ये two small r by pi हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो इंटू डी एम, और डी एम का वैल्यू कितना है, sigma pi x d x. ये वाई डी एम ऊपर में आ गया और नीचे में D M sigma pi x d x, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे इंटीग्रेशन का वेरिएबल एक्स है, तो आप सोचो आप एक्स को कहाँ से कहाँ तक वेरी करोगे कि पूरा डिस्क कवर हो जाए, ठीक है। तो डिस्क में जो सबसे छोटा सेमी रिंग होगा उसका रेडियस कितना होगा, ज़ीरो, और जो सबसे बड़ा सेमी रिंग होगा उसका रेडियस कितना होगा, आर। और disc is made up of many infinite number of such semi rings, है ना। तो सबसे छोटा सेमी रिंग जो होगा उसका रेडियस आप देख सकते हो यहाँ पे इतना, फिर बड़ा करते जाओ, बड़ा करते जाओ, बड़ा करते जाओ, डिस्क कवर होते जाएगा। वैसे करते करते सेमी रिंग ऐड करते हो, और सबसे बड़ा सेमी रिंग जो आप ऐड करोगे उसका रेडियस क्या होगा, कैपिटल आर, ठीक है। तो इसको जीरो से लेके कैपिटल आर तक इंटीग्रेट करना है, है ना। तो टू पाई पाई के तो कैंसिल है, टू सिग्मा बाहर ले लो ऊपर में और नीचे में सिग्मा पाई बाहर ले लो, है ना। यहाँ बचा एक्स स्क्वायर डी एक्स का integration, x square d x, और यहाँ पे x d x, zero to capital R, zero to capital R, ठीक है। ये इतना हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो two sigma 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 sorry cancel, तो two by pi into r cube by three, और ये हो जाएगा आर स्क्वायर बाई टू, ठीक है। तो ये four r by three pi r है, है ना, four r by three pi. तो सेमी डिस्क का center of mass का वाई कोऑर्डिनेट आ गया, वाई सी एम आ गया four r by three pi. X C M आपको पता है सिमेट्री से जीरो ही होगा। तो अगर जो रिजल्ट है उसको मैं यहाँ पे लिखूँ तो ये आपका सेमी डिस्क है, ठीक है। तो मैं इसको मैं शेड नहीं कर रहा हूँ, सेमी डिस्क है। तो इसका सेंटर ये है, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस। तो center of mass जो है उसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा, मतलब वाई एक्सिस पे लाई करेगा, और वाई कोऑर्डिनेट कितना है, four r by three pi. तो ये है four r by three pi, जहाँ पे इसका रेडियस कितना है, आर है, ठीक है। तो ये हो गया डिस्क, सेमी डिस्क का centre of mass, uniform mass distribution है, तो इसका center of mass आ गया four r by three pi पे, ठीक है। तो अब ये लेक्चर जो है अगर नीट वाले देख भी लिए हैं तो नीट वालों के लिए अगर नहीं भी समझ में आया तो टेंशन मत लो, आप रिंग तक का समझ लो, बहुत है, ठीक है। मतलब बेसिकली देखो जिस भी चीज़ में ज़्यादा मैथ्स यूज़ हो रहा है ना तो उसको आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आप लोग मैथ्स नहीं पढ़ते हो इलेवन ट्वेल्व, बेसिक वही फंडा है, है ना। ओके, अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग सॉलिड हेमिस्फीयर का center of mass निकालेंगे, वो नीट वाले बच्चों को देखने की ज़रूरत नहीं है। ऑल्दो मैं लेक्चर के टाइटल में अगर गलती से लिख भी दूँ नीट, लेकिन वो समझ लेना गलती है, आपको देखने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। बेसिकली जिसमें ज़्यादा मैथ्स यूज़ हो रहा है उसको यूज़, इक्वेशन वाइज ज़्यादा मैथ्स यूज़ हो रहा है, वैसे आपको तो कोई भी मैथ ज़्यादा मैथ्स लगता है यूजुअली तो, लेकिन ज़्यादा इक्वेशन थोड़ा डिफिकल्ट इंटीग्रेशन वो सब आ रहा है तो उसको इग्नोर कर देना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना?
करना है, करना है।
तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?